नमस्कार। बीए सेकेंड ईयर के स्टूडेंट का आज के वीडियो में हार्दिक स्वागत। विश्व के संविधानों का तुलनात्मक अध्ययन पुस्तक और इसके अंतर्गत हम पढ़ रहे हैं फ्रांस की सामाजिक आर्थिक व्यवस्था, संवैधानिक विकास क्रम और आज इसी क्रम में हम पढ़ेंगे संविधान की विशेषताएँ, विशेष रूप से पंचम गणतंत्र के संविधान की विशेषताएँ। राजनीतिक अस्थिरता और प्रशासनिक दुर्बलता की स्थिति को दूर करने के लिए दिगाल के नेतृत्व में उन्नीस सौ अट्ठावन में पंचम गणतंत्र के संविधान को अपनाया गया। उनका मूल मंत्र जो था वो व्यवस्था और स्थायित्व को माना गया। पंचम गणतंत्र के संविधान की जो विशेषताएँ हैं उनको हम विभिन्न बिंदुओं के आधार पर देख सकते हैं। सबसे पहली विशेषता संविधान की प्रस्तावना। अधिकतर क्या होता है कि जो संविधान होते हैं उसमें प्रस्तावना शामिल की जाती है और उस प्रस्तावना में संविधान के स्रोत, आदर्श और लक्ष्यों की घोषणा की जाती है। लेकिन अगर पंचम गणतंत्र के संविधान की विशेषता देखें तो उसमें प्रस्तावना के अंतर्गत संविधान के स्रोत, आदर्श और लक्ष्य की घोषणा नहीं की गई, वरन नागरिक अधिकारों, अंतर्राष्ट्रीय कानून के प्रति वचनबद्धता और फ्रांसीसी संघ का उल्लेख किया गया है। पंचम गणतंत्र के संविधान के उपरोक्त तीनों जो मूल हैं वो तत्, मूल तत्व हैं और प्रस्तावना जब आरंभ हुई उसमें सत्रह सौ नवासी की मानवीय अधिकारों की घोषणा को गौरवपूर्ण याद के रूप में स्वीकार किया गया है। इसी तरह स्त्रियों को भी हर क्षेत्र में पुरुषों के समान ही अधिकार भी प्रदान किए गए हैं। सभी नागरिकों को जीविका प्राप्ति का अधिकार और अपने स्वार्थों की रक्षा के लिए संगठन बनाने का अधिकार भी दिया गया है। इसी तरह श्रमिकों को उद्योगों के प्रबंध में प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया है। प्रस्तावना में राज्य को व्यक्ति तथा उसके परिवार की उन्नति के लिए उत्तरदायी माना गया है और राज्य का कर्तव्य है कि वह शिक्षा के प्रसार हेतु निःशुल्क एवं धर्मनिरपेक्ष शिक्षा की व्यवस्था करे। इस प्रकार हम देखते हैं कि पंचम गणतंत्र के संविधान की प्रस्तावना में किस तरीके से नागरिकों के अधिकारों की अंतर्राष्ट्रीय कानून के प्रति वचनबद्धता का उल्लेख किया गया है।
दूसरी विशेषता है बिना संविधान परिषद का निर्मित संविधान। पंचम गणतंत्र का जो संविधान था वो एक निर्मित संविधान तो है, लेकिन इसका निर्माण किसी भी संविधान परिषद के द्वारा नहीं किया गया है। किसने किया इसका निर्माण? दिगाल मंत्रिमंडल के सदस्यों और 39 सदस्यों की परामर्शदात्री सभा के द्वारा इस संविधान का निर्माण किया गया है। इस सभा को संविधान परिषद इसलिए नहीं कहा जा सकता क्योंकि इसे जनता के द्वारा निर्वाचित नहीं किया गया था और नहीं इस सभा के द्वारा जनता के जो अलग-अलग वर्ग थे उनकी विचारधारा को दृष्टि में रखा गया। इस संविधान में केवल और केवल दिगाल की विचारधारा को क्रमबद्ध तरीके से स्वरूप प्रदान किया गया और इस प्रकार हम कह सकते हैं चूँकि एक व्यक्ति विशेष की विचारधारा पर आधारित है ये संविधान, इसलिए पंचम गणतंत्र के संविधान को दिगाल संविधान भी कहा जाता है। तीसरी विशेषता है लिखित संविधान। चौथे गणतंत्र की भांति पंचम गणतंत्र का संविधान भी लिखित स्वरूप में है। इसमें प्रस्तावना है, 95 धाराएँ हैं और 15 अध्याय हैं। इस कारण यह संविधान पर्याप्त रूप से संक्षिप्त है और 1946 के जो संविधान बनाया गया था उससे भी संक्षिप्त है और अति संक्षिप्त होने के कारण संविधान में पूर्णता और स्पष्टता नहीं आ पाई है। जो अन्य अनेक महत्वपूर्ण बातें थीं उनका संविधान में उल्लेख ही नहीं किया गया है, जैसे कि निर्वाचन कानून, संसद के दोनों सदनों के गठन, विधि निर्माण की प्रक्रिया, आर्थिक तथा सामाजिक परिषद के कार्य, ऐसे बहुत से प्रश्न हैं जिनमें संविधान मौन है और इन इनको भविष्य के लिए छोड़ दिया गया है। अगली विशेषता है कठोर संविधान। एकात्मक शासन व्यवस्था को फ्रांस में अपनाया गया तो उसी दृष्टिकोण को अपनाते हुए कठोर संविधान को भी स्वीकार किया गया। पंचम गणतंत्र का जो संविधान रहा वो चतुर्थ गणतंत्र की तरह कठोर है। अनुच्छेद जो 89 है वो संविधान में संशोधन के दो तरीके बताता है। पहला, राष्ट्रपति संविधान में संशोधन का विधेयक संसद में प्रस्तावित कर सकता है और यदि संसद के दोनों सदन इसे तीन बटे पाँच बहुमत से पारित कर दें तो इसे संविधान का अंग बनाया जा सकता है। और दूसरा तरीका है कि प्रधानमंत्री के प्रस्ताव पर राष्ट्रपति या संसद का कोई भी सदस्य स्वयं संशोधन विधेयक प्रस्तावित कर सकता है और अगर संसद के दोनों सदन इसको पारित कर देते हैं तो फिर इसे जनमत संग्रह में निर्वाचकों के सम्मुख प्रस्तुत किया जाता है और निर्वाचकों का जो बहुमत है वो अगर इसका समर्थन कर दे तो फिर यह संविधान का अंग बन जाता है। तो इस प्रकार से संविधान में संशोधन की यह पद्धति देखने में तो सरल प्रतीत होती है, लेकिन फ्रांस की राष्ट्रीय संसद में चूँकि जिस प्रकार की दलीय स्थिति होती है उससे इसे अपनाना कठिन प्रतीत होता है।
व्यवहार में अगर देखा जाए तो पंचम गणतंत्र के प्रथम राष्ट्रपति जो थे दीगाल, उनके द्वारा संविधान में संशोधन की पद्धति का मनमाने तरीके से प्रयोग किया गया था। अगली विशेषता है संकट काल का शिशु। 1946 के संविधान के निर्माण के समय फ्रांस में बहुत ही अलग तरीके का वातावरण था। एक तरफ जहाँ राजनीतिक अस्थिरता थी तो दूसरी तरफ जनता के अंदर उल्लास भी था और वो विजय के गीत भी गा रही थी। लेकिन उन्नीस सौ अट्ठावन में जब संविधान का निर्माण हुआ तो न सिर्फ राजनीतिक अशांति वरन मृत्युकालीन निराशा भी सर्वत्र व्याप्त थी। राजनीतिक अस्थिरता और सैनिक विद्रोह के कारण गृह युद्ध की स्थिति छिड़ने की संभावना लग रही थी और ऐसी स्थिति का एकमात्र जो हल था वो कार्यपालिका प्रधान के रूप में राष्ट्रपति को अधिक से अधिक शक्तियाँ प्रदान करना था। और यही कारण है कि उन्नीस सौ अट्ठावन के संविधान के द्वारा ऐसा ही किया गया और यही कारण है कि उन्नीस सौ अट्ठावन के जो संविधान बनाया गया, जिसे पंचम गणतंत्र का संविधान भी कहते हैं, इसे संकट काल का शिशु भी कहते हैं। अगली विशेषता है मौलिक अधिकारों की व्यवस्था। पंचम गणतंत्र के संविधान के द्वारा मौलिक अधिकारों की भी व्यवस्था की गई। जैसा कि हमने पूर्व में प्रस्तावना के संदर्भ में पढ़ा कि सत्रह सौ नवासी के जो मानवीय अधिकारों के घोषणा पत्र थे उसको स्वीकार किया गया था प्रस्तावना के अंतर्गत। इसमें स्त्रियों को पुरुषों के समान हर क्षेत्र में अधिकार प्रदान किए गए। व्यक्ति के स्वास्थ्य, उसकी सुख सुविधा, परिवार की उन्नति का दायित्व जो था वो राज्य ने अपने ऊपर ले लिया। शिक्षा सुविधाओं का प्रसार भी राज्य के कर्तव्य के अंतर्गत निश्चित किया गया। जो अधिकार पत्र था इसकी महत्वपूर्ण विशेषता यह थी कि पश्चिमी प्रजातंत्र होते हुए भी पंचम गणतंत्र के संविधान के द्वारा प्रदत्त जो अधिकार थे उन पर समाजवादी प्रभाव को स्पष्ट रूप से देखा जा सकता था। जैसे कि सभी नागरिकों को जीविका प्राप्त करने का अधिकार और अपने हितों की रक्षा के लिए संगठन बनाने का अधिकार दिया गया। इसी तरीके से श्रमिकों को उद्योगों के प्रबंध में प्रतिनिधित्व भी प्रदान किया गया और अपनी मांगों की पूर्ति के लिए श्रमिकों को हड़ताल और प्रदर्शन का भी अधिकार दिया गया। तो इस प्रकार फ्रांस के संविधान में मौलिक अधिकारों की जो व्यवस्था की गई उसमें समाजवादी प्रभाव को भी देखा जा सकता है। अगली विशेषता है धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना। फ्रांस में धर्म धर्म जो था वो राजनीतिक विरोधों और उत्पातों का कारण भी रहा। यही कारण है कि सत्रह सौ नवासी की क्रांति के बाद धर्म को राजनीति से अलग करने का प्रयास किया गया। प्रचम पंचम जो गणतंत्र था उसके संविधान के द्वारा भी फ्रांस को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया गया और ये कहा गया कि राज्य सभी विश्वासों का आदर करेगा और सभी नागरिकों के बीच जाति या धर्म के आधार पर कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा और समानता स्थापित की जाएगी। इस प्रकार जो संविधान की जो प्रस्तावना थी उसमें भी स्पष्ट रूप से कहा गया कि राज्य जो है वो धर्मनिरपेक्ष शिक्षा की व्यवस्था करेगा। अगली विशेषता है लोकप्रिय संप्रभुता पर आधारित। 1946 के संविधान की तरह ही उन्नीस सौ अट्ठावन का जो संविधान था वो लोकप्रिय संप्रभुता पर आधारित संविधान कहा जाता है। संविधान का पहला जो अध्याय है वो संप्रभुता से आरंभ होता है और धारा तीन में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि संप्रभुता जो है वो जनता में निहित है और जनता अपनी शक्ति का प्रयोग अपने प्रतिनिधियों के द्वारा या जनमत संग्रह के द्वारा करेगी। इस प्रकार से लोकप्रिय संप्रभुता पर आधारित संविधान का निर्माण किया गया। अगली विशेषता है संसदात्मक एवं अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था का समन्वय। पंचम गणतंत्र के संविधान की एक महत्वपूर्ण विशेषता इसमें संसदात्मक और अध्यक्षात्मक का सुंदर समन्वय किया गया है। चतुर्थ गणतंत्र का जो संविधान था उसमें उसके अंतर्गत फ्रांस में केवल संसदात्मक व्यवस्था को अपनाया गया था, लेकिन फ्रांस की जो परिस्थितियां थीं वो संसदात्मक व्यवस्था के अनुकूल नहीं थीं और यही कारण है कि पंचम गणतंत्र का जब संविधान बनाया गया तो इसमें संसदात्मक और अध्यक्षात्मक दोनों तत्वों का समन्वय किया गया। पंचम गणतंत्र की मंत्रिपरिषद के सदस्यों को संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है और संविधान के अनुच्छेद 20 के अंतर्गत मंत्रिमंडल जो है वो संसद के प्रति उत्तरदायी होता है। अनुच्छेद 49 और 50 के अनुसार फ्रांस की राष्ट्रीय व्यवस्थापिका को सरकार को प्रतिनिंदित करने का अधिकार प्राप्त है और प्रतिनिंदित प्रस्ताव के पारित होने पर मंत्रिमंडल अपने पद पर नहीं रह सकता। तो ये जो उपबंध है वो संसदीय व्यवस्था के समान है, लेकिन अध्यक्षात्मक शासन के अंतर्गत पंचम गणतंत्र में भारतीय राष्ट्रपति या ब्रिटिश सम्राट के समान राष्ट्रपति का पद नहीं है, बल्कि अमरीकी राष्ट्रपति के समान है। उसे अनेक शक्तियाँ दी गई हैं और राष्ट्रपति के द्वारा इन शक्तियों का प्रयोग जो है विवेक के आधार पर किया जा सकता है। मंत्रिमंडल, प्रधानमंत्री की नियुक्ति का अधिकार दिया गया है, प्रधानमंत्री के परामर्श पर राष्ट्रीय सभा को भंग करने का अधिकार है। मंत्री जो हैं वो संसद की कार्यवाहियों में भाग लेते हैं, किंतु वे संसद के सदस्य नहीं होते हैं और न ही उनको संसद में मतदान करने का अधिकार है। यदि संसद के किसी भी सदस्य को राष्ट्रपति के द्वारा मंत्रिमंडल में सम्मिलित कर लिया जाए तो संसद की सदस्यता का त्याग करना होता है। तो इस तरीके से देखें तो अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था के कुछ लक्षण जो हैं वो फ्रांस के पंचम गणतंत्र में अपनाए गए हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि पंचम गणतंत्र में संसदात्मक और अध्यक्षात्मक जो दोनों शासन व्यवस्थाएं हैं उनका सुंदर समन्वय किया गया है।
अगली विशेषता है शक्तिशाली राष्ट्रपति और निर्बल विधायिका। चौथे गणतंत्र का जो सबसे महत्वपूर्ण दोष था वो था राजनीतिक अस्थिरता। इस राजनीतिक अस्थिरता को दूर करने के लिए यह तय किया गया कि पंचम गणतंत्र के अंतर्गत नई व्यवस्था को स्वीकार किया जाएगा, क्योंकि चतुर्थ जो गणतंत्र था उसमें व्यवस्थापिका के दो सदन थे, राष्ट्रीय सभा और गणतंत्र परिषद। पंचम गणतंत्र में इन दोनों सदनों के नाम परिवर्तित किए गए, राष्ट्रीय सभा एज it is और गणतंत्र परिषद के स्थान पर सीनेट। चतुर्थ गणतंत्र में गणतंत्र परिषद जो थी वो केवल परामर्श देने वाली थी, लेकिन पंचम गणतंत्र में दोनों सदनों की स्थिति में परिवर्तन कर दिए गए और सीनेट की स्थिति को अमरीकी सीनेट के समान ही कर दिया गया। राष्ट्रपति किसी भी कारण से अगर हटता है तो सीनेट का जो अध्यक्ष होता है वही राष्ट्रपति पद को ग्रहण करता है, जबकि पहले निम्न सदन के अध्यक्ष को यह स्थिति प्राप्त थी। तो इस तरीके से पंचम गणतंत्र में सीनेट को शक्तिशाली स्थिति प्रदान की गई जो कि पूर्व में नहीं थी। और ऐसा करने का उद्देश्य यही था कि कार्यपालिका की तुलना में विधायिका को दुर्बल किया जाए, क्योंकि कार्यपालिका की स्थिति को राष्ट्रीय सभा के द्वारा ही आघात पहुंचाया जा सकता था, सीनेट के द्वारा नहीं। इसी तरीके से संविधान की धारा पाँच जो है वो स्पष्ट रूप से कहता है कि संविधान जो है, राष्ट्रपति जो है वो संविधान और राज्य का संरक्षक है। राष्ट्रपति का कार्यकाल सात वर्ष का रखा गया है और राष्ट्रीय सभा का कार्यकाल पाँच वर्ष। राष्ट्रपति की तुलना में विधायिका की स्थिति को निर्बल किया गया है, वो उसका महत्वपूर्ण हम कारण बता सकते हैं कि राष्ट्रपति राष्ट्रीय सभा को भंग करके नवनिर्वाचन करने का अधिकार दे सकता है, यानी राष्ट्रपति अपनी मर्जी से जब चाहे राष्ट्रीय सभा को भंग कर सकता है। विधायिका की कानून बनाने की शक्तियाँ भी सीमित हैं और केवल विधायिका के द्वारा उन्हीं विषयों पर कानून बनाए जाते हैं जिनका उल्लेख संविधान में किया गया है, यानी संविधान से अलग किसी भी विषय पर राष्ट्रीय सभा के द्वारा कोई भी कानून नहीं बनाया जा सकता। तो इस प्रकार पंचम गणतंत्र में हमने देखा कि किस तरीके से राष्ट्रपति को शक्तिशाली बनाने का प्रयास किया गया है और विधायिका यानी संसद को निर्बल करने का प्रयास किया गया है। अगली विशेषता है शक्ति विभाजन के सिद्धांत पर आधारित। फ्रांस का जो पंचम गणतंत्र का संविधान था उसकी महत्वपूर्ण विशेषता जो है वो शक्ति विभाजन का सिद्धांत भी कही जा सकती है। पंचम गणतंत्र के संविधान में इस सिद्धांत को अपनाते हुए कार्यपालिका और व्यवस्थापिका को अलग करने का प्रयास किया गया है। कार्यपालिका का जो प्रधान होता है राष्ट्रपति, उसका निर्वाचन संसद के द्वारा नहीं किया जाकर जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से होता है।
मंत्रिमंडल के सदस्यों को संसद की सदस्यता से वंचित कर दिया गया है। लेकिन पंचम गणतंत्र के संविधान में शक्ति विभाजन के सिद्धांत को अगर हम देखें तो पूरे तौर पर नहीं अपनाया गया है, क्योंकि कार्यपालिका जो है यानी मंत्रिमंडल विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी होती है और मंत्रीगण संसद की कार्यवाही में भाग लेते हैं। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि पूर्ण शक्ति विभाजन की बजाय आंशिक रूप से शक्ति विभाजन के सिद्धांत को वहाँ पर स्वीकार किया गया है। अगली विशेषता है राजनीतिक दलों को संवैधानिक मान्यता। वर्तमान समय में जब हम प्रजातांत्रिक राज्यों में राजनीतिक दलों की भूमिका की बात करते हैं तो हम मानते हैं कि ब्रिटेन, भारत और अमेरिका इनमें राजनीतिक दलों का कोई संविधान में उल्लेख नहीं किया गया है, लेकिन फ्रांस ऐसा राष्ट्र है जिसके पंचम गणतंत्र के संविधान में राजनीतिक दलों को स्पष्ट रूप से मान्यता प्रदान की गई है। संविधान की धारा चार जो है उसमें उल्लेख किया गया है कि मताधिकार की अभिव्यक्ति का मुख्य साधन जो है वो राजनीतिक दल होंगे। राजनीतिक दलों का निर्माण जो है वो स्वतंत्रता पूर्वक हो सकता है और स्वतंत्रता के साथ राजनीतिक कार्यों का संचालन किया जा सकता है। राजनीतिक दलों के लिए ये बात अनिवार्य है कि वह राष्ट्रीय संप्रभुता और प्रजातंत्र के सिद्धांत का आदर करें। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि फ्रांस में राजनीतिक दलों को संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई है। अगली और अंतिम विशेषता है संवैधानिक परिषद की व्यवस्था। नया जो संविधान है उसकी एक विशेषता संवैधानिक परिषद के रूप में एक ऐसी संस्था के स्थापित करना है जिसका समरूप सामान्यतः अन्य किसी देश में नहीं मिलता। संवैधानिक परिषद की व्यवस्था चतुर्थ गणतंत्र में थी, लेकिन नवीन संविधान में उसकी रचना में संशोधन किया गया है। पहले की तुलना में इसके महत्व को बढ़ा भी दिया गया है। संविधान परिषद में नौ सदस्य हैं जिन्हें नौ वर्ष के लिए चुना जाता है। एक तिहाई सदस्य जो हैं वो प्रत्येक तीसरे वर्ष में हटा दिए जाते हैं। संवैधानिक परिषद के द्वारा चुनाव, जनमत संग्रह और कानून की वैधानिकता की जांच का कार्य भी किया जाता है। इसके अतिरिक्त संकट काल की घोषणा के पूर्व राष्ट्रपति के लिए यह भी जरूरी है कि वह संवैधानिक परिषद से परामर्श ले। इस प्रकार संवैधानिक परिषद जो है उसकी व्यवस्था पंचम गणतंत्र के अंतर्गत विशेष रूप से की गई है। इस प्रकार हम देखते हैं पंचम गणतंत्र के संविधान को उचित रूप में हम संकट काल का शिशु कह सकते हैं, क्योंकि जब उन्नीस सौ अट्ठावन में संविधान का निर्माण हुआ, फ्रांस की स्थिति बहुत ही संकटकालीन थी और इस स्थिति से बचने के लिए दिगाल ने एक राजनीतिक दार्शनिक की अपेक्षा यथार्थवादी दृष्टिकोण को अपनाया और ऐसे संविधान का निर्माण किया जो फ्रांस को राजनीतिक अस्थिरता से निकालकर राजनीतिक स्थायित्व और प्रशासनिक कुशलता प्रदान कर सके।